Hello everyone, good afternoon. I hope आप बहुत बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे and welcome to my channel. तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं class-6 का लेसन है पंक्चुएशन, जिसका मतलब होता है विराम चिन्ह। ठीक है, जब हम कोई भी सेंटेंस या फिर बहुत सारे वर्ड्स एक साथ बोलते हैं तो हमने कई बारी हमने बुक्स के अंदर देखा है कि कहीं फुल स्टॉप है, कहीं कोमा है, या फिर क्वेश्चन मार्क है, एक्सक्लेमेटरी साइन है, कोटेशन मार्क है, बहुत सारे सिंबल्स हमने देखे हैं। तो वो विराम कहाँ देना होता है सेंटेंस के अंदर, आज हम उसी को ही रीड करेंगे। ठीक है, तो अगर आप इससे पहले नए हैं इस चैनल के ऊपर तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना और शेयर भी करना, लाइक भी करना और कमेंट तो कंपलसरी है। ठीक है, तो ये देखो आपको दिए हुए हैं इसके अंदर, यहाँ दिखाई दे रहा होगा आपको क्वेश्चन मार्क भी है, कोमा भी है और इन्वर्टेड कोमास भी हैं, अपोस्ट्रोफी भी होता है, ये क्वेश्चन मार्क भी है। तो इसी तरह से हमने कन्वर्ट करना है। देखो ये सिंपल सेंटेंस दिया हुआ था और इसको ये कन्वर्ट कर दिया इसने पंक्चुएशन में। तो चलिए थोड़ी सी थ्योरी में देख लेते हैं। देखो फर्स्ट में हमको दिया हुआ है कि कैपिटल लेटर्स, कि जो उनसे हमारे लेटर्स हैं उनको कैपिटल में बड़े में लिखना है। ये हो गया कैपिटल्स में। कई बार क्या होता है, हम लिखते हैं मिस्टर लिख दिया, डॉक्टर लिख दिया, तो उसका हमेशा जो सा ये एम है ना, हमेशा क्या रहेगा, कैपिटल रहता है। ठीक है, जैसे आप डॉक्टर लिखते हैं ऐसे। तो ये, ये भी एक पंक्चुएशन का पार्ट है कि जो उनसे ये इसरो होता है, I S R O, I S R O, तो ये स्मॉल में नहीं आता, ये हमेशा कैपिटल में ही आता है। सेकंड नंबर पे है हमारा फुल स्टॉप। जब हमारा सेंटेंस की एंडिंग हो जाती है तब हम क्या करते हैं, फुल स्टॉप कर देते हैं। क्वेश्चन मार्क होता है हमारा जब हम किसी से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, व्हाट अगर आगे लगा हो, डब्ल्यू एच फैमिली में हो या क्या वाली फीलिंग हो तो वो वाली। एक्सक्लेमेटरी साइन होता है जब हमको बहुत ज़्यादा आश्चर्य हो जाता है, सरप्राइज वाली फीलिंग आ जाती है, एक्साइटमेंट हो जाती है, या फिर हिंदी में बोले तो हम विस्मयादिबोधक चिन्ह बोल देते हैं इसको। फिर है कोमा, जैसे बच्चे फ्रूट्स नेम बताते हैं ना कि एप्पल, बनाना, मैंगो, ऑरेंज, अगर वो राइट भी कर रहे हैं तो वो उसके अंदर क्या आ जाते हैं, कोमाज आ जाते हैं। जैसे स्टेशनरी का होता है सामान कि रबड़ हो गया, पेंसिल हो गया, इरेज़र है, सीज़र और ये स्केल, तो जितने भी आप राइट करते हैं तो उसके अंदर थोड़ा सा बोलने में भी स्पेस आ रहा है और जब राइट करते हैं तो कोमा आ जाता है। फिर है अपोस्ट्रोफी, इसका मतलब हम कैसे लगाते हैं कि एक तो हो जाता है नेहा, ये तो हो गया नेम, ठीक है, फिर हम यहाँ पर अपोस्ट्रोफी लगा के और यहाँ पर एस भी लगा देते हैं तो ये नेहाज हो गया, मतलब कि नेहा की या का के की, इसकी फीलिंग देता है ये। ठीक है, फिर है ये कोलन, और कोलन का भी हम यूज़ करेंगे जब हमको किसी लिस्ट को इंट्रोड्यूस करना हो, फिर हम ये लगाते हैं। फिर है ये सेमी कोलन। सेमी कोलन कब करते हैं? जब कोई दो सेंटेंस बिल्कुल क्लोज से रिलेटेड होते हैं ना, तब ये यूज़ कर देते हैं। फिर है हमारा हाइफन, ये हम कर देते हैं एज ए कंपाउंड वर्ड, मिश्रित वर्डों के बीच में यूज़ कर देते हैं। फिर आ जाता है हमारा डैश, ये तो सेपरेशन के लिए अलग अलग करना हो वो। ये है कोटेशन मार्क, ये हमेशा तब यूज होता है जब कही हुई बात बिल्कुल सेम टू सेम बोलनी हो। जैसे अगर मैं बताऊं कि सुभाष चंद्र बोस ने बोला था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये वर्ड्स तब से लेकर के आज तक वैसे के वैसे ही हैं, ना तो इसके अंदर कोई एक वर्ड ऐड कर सकता है ना ही कोई हटा सकता है, सेम टू सेम वही बोला जाएगा। कई बार जैसे यूनिवर्सल ट्रूथ वाली बातें भी हो जाती हैं तो वो हमेशा एज it is रहती है, सेमी कोलन के अंदर वाली चेंज नहीं होती। अगर मैं कह दूं कि मैम ने ऐसे कहा था तो वो बच्चा घर जाके सेम टू सेम अगर वही वर्डिंग बता रहा है ना तो वो नो चेंज वाली कोटेशन मार्क में लगेगी कि हाँ मैम ने ऐसे ही बोला था, ठीक है। <clears throat> तो सबसे पहले इसने थ्योरी दी है हमको कैपिटल वर्ड की, तो हम फर्स्ट फर्स्ट लाइन इसकी रीड करेंगे बस समझने के लिए। ये है for the first letter of the sentence, जब सेंटेंस में फर्स्ट लेटर होता है उसके लिए होता है। जब हम स्टार्ट करते हैं, जैसे अब ये कुकिंग है, सी बड़ा आ गया, दा है, टी बड़ा आ गया, या फिर अप्रैल है, ए क्रिसमस है, या इसरो, ये देखो ये फुल फॉर्म आ गई, मिस्टर आ गया, डॉक्टर भी आ गया, C B S E board भी आ गया, आई सी एस ई भी आ गया। इसमें जैसे state bank, state bank of India है, इसके स्टार्टिंग के सारे के सारे क्या आएंगे, बड़े आगे, वेडनेसडे, माइक्रोसॉफ्ट वगैरह जो भी हैं। अब देखो फुल स्टॉप, फुल स्टॉप क्या होता है? At the end of the sentence, जब आपका वाक्य ख़त्म हो जाता है, पूरा हो जाता है, तब हम फुल स्टॉप लगा देते हैं, ख़त्म, ठीक है। फुल स्टॉप अब हम यहाँ पे रुपीज़ में भी लगाते हैं, प्रोफेसर अगर हम किसी को शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं तब भी लगाते हैं, और ये एड्रेस बताने के लिए वेब का ईमेल के अंदर तब भी, भी हम लगाते हैं। फिर है हमारा question mark, question mark ask a question, questioning ask करनी हो लास्ट में ये साइन लगाना पड़ता है। और ये स्टार्ट हमेशा किससे होते हैं, डब्ल्यू एच फैमिली से, who, what, where, why, this type of words. फिर है एक्सक्लामेटरी साइन, विस्मयादि बोधक, जब हमको क्या हो, कुछ सरप्राइज वाली फीलिंग हो, एक्साइटमेंट वाली हो, स्ट्रॉन्ग वाली हो, तब लगाया जाता है ये, ठीक है। और कई बारी ये स्टार्ट किससे होते हैं, हाउ से भी स्टार्ट हो जाते हैं, how beautiful she is, this type of. फिर है हमारा कोमा। कोमा होता है separation item on a list. जब हम लिस्ट बना रहे हैं, जैसे कि आप कह देते हैं कि ये ये घर का सामान ले आना राशन का किचन के लिए, तो जब हम लिस्ट लगा बनाते हैं तो उसके अंदर जो कोमा से लगाते हैं ना वो वाला है, जैसे मिल्क ले आना, कर्ड ले आना, और बटर क्यूब ले आना, पैकेट है, चॉकलेट है, मैगी है, जो पास्ता वगैरह जो भी मंगवाना है, तो ये लिस्ट बनाते हैं तब हमको यूज़ करने पड़ते हैं।
तो आ जाइए नेक्स्ट पेज पे। फिर है हमारा अपोस्ट्रोफी। अपोस्ट्रोफी का मतलब होता है, इसने दिया हुआ है फॉर ओमिटेड लेटर। ओमिटेड क्या होता है? छोड़े गए, जो छोड़ देते हैं अपन। जैसे कि यहाँ देखो I have पूरा लिखा हुआ था, ब्रैकेट में इसकी शॉर्ट फॉर्म लिख दी है, तो इसके अंदर कुछ ना कुछ छोड़ा, क्या छोड़ा, एच ए, उसको छोड़ दिया और ये अपोस्ट्रोफी, ये कैन नॉट है, इसको लिख दिया कांट लिख दिया, विल नॉट, वोंट लिख दिया। तो ये छोड़े हुए वर्ड्स के लिए अपोस्ट्रोफी को हम यूज़ करते हैं, इसीलिए इसको फॉर ओमिटेड लेटर कहा जाता है। फिर आ गया हमारा colon, to introduce a list in the sentence. Sentence के अंदर लिस्ट को अगर हम बताना चाहते हैं वो, ये देखो शी वाज एक्साइटेड, एक्साइटेड है, शी वाज गेटिंग मैरिड, उसका आंसर भी वहीं पे ही है। इंट्रोड्यूस करना है ना, जो वो बता रहा है फिर वो बता के आगे एक्सप्लेन कर रहा है, उसको इंट्रोड्यूस कर रहा है, तो ये लगाया जाता है। <clears throat> फिर है सेमी कोलन, ये हो जाएगा टू जॉइंट टू सेंटेंसेस, जब दो सेंटेंसेस को जोड़ा जाता है, अलग-अलग होते हैं, जोड़ने के लिए ये सेमी कोलन यूज़ किया जाता है। डैट आर क्लोजली रिलेटेड, जो कि एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं, मतलब कि डिपेंड भी लगा लो आप, एक दूसरे के ऊपर डिपेंड होते हैं। एक वाक्य बोल दिया दूसरा ना बोला तो हमें उसकी सेंस ही नहीं पता लगती कि सामने वाला कहना क्या चाहता है। फिर है hyphen, to make compound word. अब ये कंपाउंड क्या होता है, ये होता है हमारा मिश्रण, मिक्सचर वगैरह जो भी आप लगा सकते हो। और इसने दिए हैं बोर्ड माइंडेड या फिर नॉन वर्बल, वेल डॉक्यूमेंटेड, मतलब कि जो वर्ड्स एक दूसरे का, अ, मतलब इकट्ठे होकर निकाल सकते हैं, मिश्रण के रूप में समझ आ सकता है। डैश का क्या हो गया, to separate part of a sentence, मतलब कि पूरे के पूरे सेंटेंस में अगर पूरे के पूरे पार्ट्स को अलग करना हो, दो उसको टुकड़ों में करना हो, सेपरेट, अलग, सेपरेशन का मतलब होता है अलग करना, ठीक है, तो उसके लिए ये यूज़ किया जाता है। तो ये हो गया हमारा one three seven page number done. अब हम करते हैं इसकी एक्सरसाइज। नेक्स्ट पेज पे हमको एक, एक और दिया हुआ है, कोटेशन मार्क लगा लो या इसको इन्वर्टेड कोमास लगा लो, ठीक है। ये कहाँ यूज़ होता है, इन डायरेक्ट स्पीच, जब वो बोली जाती है। तो उमेश सेड, उमेश ने कहा, जो कहा ना वो सेम टू सेम रहेगा। I like to read horror stories, कि मुझे ये डरावनी स्टोरीज पढ़ना बहुत ज़्यादा पसंद है, तो ये बात सेम टू सेम बोली जाएगी। अगर मैं ये बात सुन के अगर मैं आगे जाके घर जाके किसी को कह रही हूँ ना कि उमेश ने ऐसे कहा था कि उसको हॉरर स्टोरी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वो बात सेम टू सेम रहेगी, ना उसके अंदर चेंज होएगा ना उसके अंदर कुछ ऐड होएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ही हम करते हैं हमारी एक्सरसाइज स्टार्ट।
तो आ जाइए फर्स्ट सेंटेंस के ऊपर। पंचुएट these sentences correctly, हमको बिल्कुल अच्छी तरह से इसको करेक्ट करना है विराम चिन्ह लगा करके। फर्स्ट है जैसे हाउ कर दिया इसने, अब ये देखो हाउ में एच छोटा है तो मैंने यहाँ पर ऊपर लिख दिया है कि हाउ कैसे आएगा, ऐसे बड़े में आएगा। और how far is the river from here, अब ये हाउ है, डब्ल्यू एच फैमिली का है। इसके बाद क्या आएगा, कोटेशन, वो क्वेश्चन मार्क भी आएगा और कोटेशन मार्क में इसको लिखना पड़ेगा। मैंने यहाँ से स्टार्ट कर दिया और यहाँ पर एंड कर दिया। कोटेशन मार्क कैसे होता है, यहाँ पे छोटा सा सिक्स होता है, फिर सेंटेंस लिख के छोटा सा नाइन होता है, सिक्स और नाइन के बीच के अंदर होता है ये हमारा सेंटेंस। तो हमने ये लगा दिया और बस यही करना था। लास्ट में फुल स्टॉप उसने ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो दोबारा से देखो, हाउ में एच को कैपिटल करना है और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगाना है। और जब भी ये इन्वर्टेड कोमा बंद होता है वो हमेशा फुल स्टॉप लगा है तो उसके बाद बंद होएगा, क्वेश्चन मार्क है तो उसके बाद बंद होएगा, या एक्सक्लेमेटरी साइन है तो उसके बाद बंद होएगा। कई बच्चे क्या कर देते हैं, पहले तो ये सिक्स और नाइन वाला बंद कर देते हैं, बाद में एक्सक्लेमेटरी साइन लगा देते हैं, तो इसका नंबर आपका पूरा पूरा काट लिया जाएगा, डांट अलग से पड़ेगी क्लास में। आगे देखो हैव, हैव है तो ये देखो भाई इसको एच कैपिटल करना पड़ेगा। Have you seen the film series the Lord, the Lord में टी भी बड़ा आएगा और एल का, वो लॉर्ड का एल भी बड़ा आएगा। ऑफ द रिंग मतलब ये सीरीज़ का नाम है the Lord of the ring, इसके अंदर सारे के सारे वर्ड्स क्या आ जाएंगे कैपिटल। इसका टी बड़ा, इसका एल बड़ा, इसका ओ बड़ा, इसका टी बड़ा, इसका आर बड़ा। अब ये हैव you seen, इसने कोई क्वेश्चन पूछा था कि क्या तुमने ये सीरीज़ देख ली है, तो लास्ट में क्या आएगा क्वेश्चन मार्क। फिर है थर्ड, थर्ड में क्या करना है, यस्टरडे के बाद तो आपको लगाना है कोमा और लास्ट में लगाना है आपको फुल स्टॉप बस, और इसके अलावा कुछ भी नहीं करना। फोर्थ में आपको इन्वर्टेड कोमास में कम कर, बंद करनी है, ये वाई से स्टार्ट करनी है, वाई का डब्ल्यू कर देना बड़ा, ये मैंने लिखा नहीं भूल गई मैं, तो डब्ल्यू से नहीं वाई से स्टार्ट होगा हमारा इन्वर्टेड कोमा और डे के बाद क्वेश्चन मार्क के बाद खत्म होएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन मार्क पहले लगाएगा उसके बाद ये बंद होगा, स्टार्ट ऐसे था ये। और लास्ट में मी में मी के बाद आ जाएगा फुल स्टॉप। इसी तरह से ही है फिफ्थ, फिफ्थ में क्या है भाई, हमको लगाना था ये हाइफन लगाना था, ये मैन और दा के बीच में क्या आ गया छोटा सा हाइफन आ गया, और शूट इसके बाद क्या आ गया छोटा सा हाइफन, डन। और सिक्स में है जो सा ये मैंस लिखा हुआ था, ये था एम ए एन, यहाँ पर अपोस्ट्रोफी लगानी पड़ेगी आपको, ये इकट्ठा लिख दिया था एस इसके साथ, मेंस नहीं होता, अपोस्ट्रोफी लगाओ। और ये एम्प्टी के बाद छोटा सा हाइफन आएगा, डन। अब करेंगे हम सेवन्थ। <clears throat> सेवन्थ में लगा देंगे हम कोलन, किसके थिंग्स के बाद, अभी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। प्लीज़, प्लीज़ में पी बड़ा कर देना भाई, यहाँ पे मैंने नहीं लिखा। Please get me this thing, कि मुझे ये ये थिंग दे दो। अभी इंट्रोड्यूस करेगा कि इसने क्या क्या थिंग मांगी है, chart paper, scissor, tube glue और ये है ड्राइंग पेंस। तो इसके अंदर क्या आ जाएंगे, कोमाज आ जाएंगे, सीजर के बाद, पेपर के बाद, और यहाँ पर आ जाएगा कोलन। ये इंट्रोड्यूस कर रहा है ना। लास्ट में है भाई रिमेंबर से आपको स्टार्ट करना है और यहाँ पर आ जाएगा कोलन, सीजर सक्सेस के बाद भी आ जाएगा कोलन और हार्ड के बाद भी आ जाएगा, नहीं ये सेमी कोलन है, सेमी यहाँ पर कोलन है, यहाँ पर सेमी कोलन है, ठीक है। बस इसी के साथ ही आपका एंड हो जाता है चैप्टर। सो थैंक यू। और अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो एज you wish, और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना अगर आप न्यू हैं इस चैनल पे तो, ठीक है।